बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको यूनिट फाइव की एक्सरसाइज 5.6 बताऊंगी। 5.6 जो है, पहले हमने फैक्टराइज तरीके से हमने स्क्वायर रूट मालूम किया था, आज हम स्क्वायर रूट ही मालूम करेंगे लेकिन डिवीज़न मेथड से, लॉन्ग डिवीज़न मेथड, यानी कि जब तक हम उसको डिवाइड कर सकते हैं तब तक हमने उसको डिवाइड करना है। और जो हमारे पास स्क्वायर पूरा पूरा स्क्वायर होगा वो पूरा यानी पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, जो कि अगर हमारे पास स्क्वायर रूट में नहीं होगा तो वो डिवाइड नहीं होगा, वो उसकी डिवीज़न जो है वो चलती रहेगी। इसलिए इसको लॉन्ग डिवीज़न मेथड कहते हैं, यानी कि डिवाइड के तरीके से करते हैं और जब तक डिवाइड होता रहेगा हम इसको डिवाइड करते रहेंगे। एक ही क्वेश्चन है, इसकी भी मैं आपको दो या तीन पार्ट्स करा देती हूँ ताकि आपको समझ आ जाए, फिर बाकी क्वेश्चंस आप लोगों ने ख़ुद करने हैं। क्वेश्चन हमारे पास है, find the square root of the following numbers by long division method. ठीक है, इसका पार्ट ए है आपके पास, पार्ट ए आपके पास है 2025। इसको हमने किस तरीके से, क्या तरीक़ाकार है इसका मैं आपको बता देती हूँ। इसका तरीक़ाकार है, इसको जब हम डिवाइड करते हैं तो हम इसको डिवाइड करेंगे इस तरीके से। हमने इसको लिखना है कि डिवाइड करने के लिए हमारे पास ये डिवाइड का ये साइन है, आपको पता है ये डिवाइड का साइन है, तो ये आपके पास 2025 आपने इसके अंदर लिखना है। अब सबसे पहले हम इसके पेयर बना लेंगे। एक पेयर आपके पास ये बन गया, एक पेयर आपके पास ये बन गया 20, यानी कि 20 और 25। जो आपके पास एक रह जाता है उसके ऊपर हम उसके ऊपर हम वो फिर जब तरीका आएगा उसका मैं बताऊंगी। यहाँ पे आपने सबसे पहले इसके पेयर बनाने हैं, ये आपके पास है, और इस पे हमेशा आप जब भी टेबल लेकर जाएंगे स्क्वायर का टेबल लेकर जाएंगे। कभी भी आप ये जो सिंपल हमारे पास टेबल होते हैं टू वन ज़ार टू, टू थ्री ज़ार फोर, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री टू ज़ार सिक्स, इस तरीके से टेबल नहीं जाएगा। इस पर स्क्वायर स्क्वायर की सूरत में टेबल जाएगा, जो कि अभी हम अभी तक हम पढ़ते आ रहे हैं स्क्वायर के बारे में, तो इसके ऊपर टेबल भी स्क्वायर की सूरत में ही जाएगा। जैसे कि वन वन ज़ार टू टू ज़ार फोर, थ्री थ्री ज़ार नाइन, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, थ्री थ्री फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, इस तरीके से, यानी स्क्वायर की सूरत में हम इस पर टेबल लेकर जाएंगे। अब हमारे पास पहली वैल्यू क्या है, ट्वेंटी। अब हमने ट्वेंटी पर टेबल लेकर जाना है। अब देखें टू टू ज़ार फोर छोटा हो जाएगा, थ्री थ्री ज़ार नाइन वो भी छोटा है ट्वेंटी से, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन वो इससे छोटा है, लेकिन अगर हम फाइव का टेबल लेकर जाएंगे, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, तो वो बड़ा हो जाएगा, इसलिए हम कौन से टेबल लेकर जाएंगे इसके ऊपर, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन। तो हम यहाँ पर फोर जो हम लेकर जा रहे हैं, ये फोर आपके पास यहाँ पर भी है, फोर यहाँ पर भी, फोर को आप यहाँ पर भी लिखेंगे, जैसे यहाँ पर लिखा आपने फोर और फोर ज़ार सिक्सटीन, ये आपके पास आ गया फोर फोर ज़ार सिक्सटीन।
ज़ीरो में से सिक्स नहीं जा सकता, टू से कैरी लेंगे टेन हो जाएगा, टेन में से सिक्स निकालेंगे तो यहाँ पर आपके पास फोर आ गया। और आम डिवीज़न में हम एक एक नंबर उतारते हैं, एक एक डिजिट उतारते हैं, लेकिन यहाँ पर हम जो हमारे पास पेयर होगा वो हम पूरा का पूरा उतारेंगे। ट्वेंटी फाइव है, ट्वेंटी फाइव का ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। तो ये आपके पास क्या हो गया, फोर ट्वेंटी फाइव। अब ये जो फोर है हमारे पास, इस फोर को, इन दोनों फोर को, यानी ये वाला फोर भी और ये वाला फोर भी, इन दोनों फोर को हम प्लस कर लेंगे फोर, ठीक है। जैसे ये फोर प्लस फोर यहाँ पर आपके पास आ जाएगा फोर, फोर प्लस फोर कितना होता है आपके पास, फोर और फोर एट, यहाँ पर हम लिख देंगे एट आ गया ये आपके पास, ठीक है, फोर प्लस फोर एट। अब हम एक यहाँ पर इसके साथ ऐसे डिजिट लगाएंगे जो उसी के साथ हम मल्टीप्लाई करें तो आपके पास फोर ट्वेंटी फाइव पूरा पूरा आ जाना चाहिए, ठीक है। अच्छा, अब हम इसके साथ टू लगा कर देखेंगे, वो नहीं जाएगा। जैसे अब यहाँ पर मैं आपको रफ अमल करके दिखा देती हूँ किस तरीके से करना है आपने इसको। यहाँ पे मैं आपको अब एट इसके साथ रहेगा, एट है, एट के साथ पहले आप टू, टू यहाँ पर भी लगाएंगे और टू के साथ ही आप मल्टीप्लाई भी करेंगे। टू टू ज़ार फोर, एट टू ज़ार सिक्सटीन, ये छोटी आगे वैल्यू नहीं हो सकता। फिर एट के साथ हम थ्री लगाएंगे और यहाँ थ्री, एट के साथ भी थ्री लगाएंगे जो हमने इन दोनों फोर को प्लस करके लिखा था, और जो आपके मल्टीप्लाई भी हम थ्री के साथ ही करेंगे। थ्री थ्री ज़ार नाइन, एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर, टू फोर्टी नाइन, ये भी छोटी वैल्यू, ये हमारे पास फोर ट्वेंटी फाइव आ रही है। तो हम यहाँ पर फाइव के साथ लगा दे, देते हैं दोबारा से एट फाइव और फिर फाइव, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, एट फाइव ज़ार फोर्टी, फोर्टी में टू प्लस करेंगे तो क्या आ जाएगा आपके पास फोर्टी टू। ये यानी कि अगर हम इसके साथ फाइव लगाएंगे तो ये हमारे पास पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। तो ये जिस हमने फाइव के साथ यहाँ पे लगाया था वो फाइव हम इधर एट के साथ भी लगाएंगे और यहाँ पर भी हम फाइव लगाएंगे, ठीक है। और इस फाइव को हम प्लस भी करेंगे, मल्टीप्लाई भी करना है और प्लस भी करना है। तो ये आपके पास फोर ट्वेंटी फाइव पूरा पूरा आ गया। ये आपके पास यहाँ पर जब हमारे पास वैल्यू पूरी पूरी आ जाएगी तो वहाँ पर हमारे पास डिवीजन क्या हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। आंसर क्या है आपके पास फोर्टी फाइव, यानी कि अगर आप forty five multiply by forty five करेंगे तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा टू ज़ीरो टू फाइव, यानी फोर्टी फाइव जो है वो टू ज़ीरो टू फाइव का स्क्वायर है। एक तरीका ये है, ये जो तरीका है ये डिवीजन मेथड कहलाता है, इसको हम डिवीजन मेथड बोलते हैं। और स्क्वायर की सूरत में आपने इस पे टेबल लेकर जाने हैं, स्क्वायर की सूरत में टेबल जाएगा इसके ऊपर।
और स्क्वायर मल्टीप्लाई भी होगा और प्लस भी होगा। उम्मीद है आपको इसका तरीका समझ आ गया होगा। एक दो क्वेश्चन मैं आपको और करा देती हूँ, देखें। जी, अगला पार्ट है आपके पास जी जी पार्ट देखें, ये आपके पास फ्रैक्शन में आ गया है, तरीक़ाकार वही है, फ्रैक्शन में आ गया है। फ्रैक्शन क्या है, seven five six nine upon five six two five. तो पहले हम ऊपर वाला ऊपर वाली वैल्यू का लॉन्ग डिवीजन मेथड मालूम करेंगे, फिर नीचे वाली वैल्यू का मालूम करेंगे। पहले आपके पास क्या है, सेवन फाइव सिक्स नाइन, तो यहाँ पर हमने लिखा सेवन फाइव सिक्स नाइन, यहाँ पर हमने लिख दिया। अब देखें इसके भी हम सबसे पहले पेयर बना लेंगे। इसके जब हम पेयर बनाएंगे तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, पेयर बनाने से आपके पास सिक्सटी नाइन का एक पेयर बन जाएगा और सेवेंटी फाइव का एक पेयर बन जाएगा। हमेशा जब भी आप पेयर बनाएंगे राइट हैंड से बनाएंगे, लेफ़्ट से नहीं बनाएंगे, राइट से बनाएंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम सेवेंटी फाइव है और हमने स्क्वायर की सूरत में हमने इसके लेकर जाना है। सिक्स सिक्स ज़ार थर्टी सिक्स, वो भी वैल्यू छोटी हो जाएगी। सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन, वो भी छोटी है, तो हम एट एट ज़ार सिक्सटी फोर, नाइन नाइन ज़ार एटी वन, एटी वन इससे सेवेंटी फाइव से क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। डिवीजन में आपको पता है या तो हम पूरा पूरा लेकर जाते हैं या उससे छोटी वैल्यू लेकर जाते हैं। तो हम सबसे पहले क्या लेकर जा रहे हैं, एट एट ज़ार सिक्सटी फोर, एट हमने यहाँ भी लिख दिया और एट हमने यहाँ भी लिख दिया। एट एट ज़ार सिक्सटी फोर आ गया आपके पास। यहाँ पर आपके पास फाइव में से फोर गया वन, सेवन में से सिक्स गया वन आ गया, ठीक है, अलेवन आ गया। और फिर हम पूरा का पूरा पेयर उतारेंगे। सिक्सटी नाइन है आपके पास तो सिक्सटी नाइन पूरी की पूरी वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी। अब आपके पास क्या आ गया, अलेवन सिक्स नाइन, ठीक है। एट और एट को हम प्लस करेंगे, यहाँ पर आपने प्लस करना है, एट और एट को प्लस करेंगे तो क्या आ जाएगा, सिक्सटीन आ जाएगा। अब हम वन सिक्स सिक्सटीन के साथ ऐसे डिजिट लगाएंगे जो हमारे पास ये वाली वैल्यू पूरी पूरी आ जाएगी, अलेवन सिक्स नाइन, ठीक है। क्या है आपके पास रफ वर्क में देखें, सिक्स सिक्स के साथ सबसे पहले टू लगा लें, थ्री लगा लें, फोर लगा लें, इसी तरीके से आप इसको, मैं आपको तरीका बता चुकी हूँ, तरीका लिखते जाएंगे। आप यहाँ पर भी लिखेंगे, जैसे मैं फ़र्ज़ करें यहाँ पे हम फाइव के साथ इसको देते हैं, पहले मल्टीप्लाई करते हैं, तो फाइव जो है वो सिक्सटीन के साथ भी लिखा लिखा जाएगा और फाइव के साथ ही हम इसको मल्टीप्लाई भी करेंगे। फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, टू पर कैरी चला गया, सिक्स फाइव ज़ार थर्टी, थर्टी में टू प्लस किया तो थर्टी टू आ गया आपके पास। यहाँ पर आ गया थ्री, फाइव वन ज़ार फाइव और थ्री कितना आ गया आपके पास, एट टू फाइव। छोटी वैल्यू है, इसको हम यहाँ पे नहीं लिख सकते। हम आगे कोशिश करते हैं, आगे आ, आगे किसी के साथ मल्टीप्लाई करते हैं इसको, क्या है वन सिक्स सिक्स। अब मैं इसके साथ सेवन लगा देती हूँ। आप लोगों को तरीका समझाया जा रहा है, इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन, सिक्स सेवन ज़ार फोर्टी टू, फोर्टी टू में हम फोर प्लस करेंगे तो क्या आ जाएगा आपके पास, फोर्टी सिक्स आ गया आपके पास, यहाँ पे हमने सिक्स लगाया, फोर कैरी चला गया, सेवन वन ज़ार सेवन, सेवन में फोर प्लस करेंगे तो हमारे पास आ गया अलेवन। ये आपके पास वैल्यू पूरी पूरी आ गई। सेवन हम यहाँ पर भी लिखेंगे, सेवन हम इसके साथ प्लस भी करेंगे और सेवन यहाँ पर आंसर में भी आ जाएगा। तो अलेवन सिक्स नाइन ये आपके पास पूरा पूरा मल्टीप्लाई हो गया। फिर इसको हम प्लस करके आखिर में हम इसकी वैल्यू को प्लस करके लिख देते हैं, सेवन सेवन फोर्टीन, सिक्स और वन सेवन, वन का वन। ये आपके पास सेवन फाइव सिक्स नाइन का आपके पास स्क्वायर रूट क्या आ गया एटी सेवन। इसी तरीके से हम फाइव सिक्स टू फाइव का निकालते हैं। फाइव सिक्स टू फाइव का जब हम करेंगे, इसकी भी सबसे पहले हम पेयर बना लेंगे। ये डिवीजन मेथड का तरीका है, पेयर बना लिया हमने। पेयर बनाया तो फिफ्टी सिक्स के ऊपर हम टेबल लेकर जाएंगे। सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन, सेवन इधर भी लिखा, सेवन इधर भी लिखा, फोर्टी नाइन आ गया आपके पास, ठीक है। सिक्सटीन में से नाइन निकाला, सेवन आ गया आपके पास, और टू फाइव पूरा पेयर हम वैसे का वैसे ही उतार देंगे। सेवन और सेवन को प्लस किया तो ये आपके पास क्या आ गया, फोर्टीन आ गया। सेवन और सेवन को प्लस करने से फोर्टीन आ गया। अब हम इसके साथ यहाँ पर फाइव लगाते हैं, फाइव के साथ हमने मल्टीप्लाई किया तो five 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 ज़ार ट्वेंटी फाइव, फोर्टीन है, सेवन और सेवन को हमने प्लस किया तो फोर्टीन आ गया। फोर्टीन के साथ भी हम फाइव लगाएंगे और मल्टीप्लाई भी हम फाइव के साथ ही करेंगे। फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी, ट्वेंटी में टू प्लस करेंगे ट्वेंटी टू आ गया आपके पास, टू कैरी चला गया, फाइव वन ज़ार फाइव और टू सेवन, सेवन ट्वेंटी फाइव, ये आपके पास आ गया सेवन ट्वेंटी फाइव। यानी फाइव के साथ मल्टीप्लाई करने से हमारे पास पूरा पूरा सेवन ट्वेंटी फाइव आ गया। फाइव हमने इधर भी लगा दिया, फाइव हमने यहाँ भी लगा दिया, इन दोनों को हमने प्लस किया तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, फाइव और फाइव टेन, वन कैरी, फोर और वन फाइव, वन का वन, आंसर आपके पास आ गया सेवेंटी फाइव। यानी कि यहाँ पर आपके पास आंसर सेवन फाइव सिक्स नाइन का eighty seven, five six two five का सेवेंटी फाइव, यानी आंसर भी आपके पास फ्रैक्शन में ही आना चाहिए। क्वेश्चन हमारे पास फ्रैक्शन में था तो आंसर भी हमारे पास फ्रैक्शन में आ गया। Eighty seven multiply by eighty seven करेंगे तो आपके पास आ जाएगा seven five six nine, seventy five को दो मरतबा मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव सिक्स टू फाइव आ जाएगा। ये आपके पास डिवीजन मेथड का तरीका है।